मेरे प्यारे साथियों नमस्कार। आज की वीडियो में Rajasthan जीके के 25 बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न लेके और ये सभी प्रश्न एग्जाम की दृष्टि से मोस्ट इंपॉर्टेंट है। आप लोग वीडियो को शुरू से अंत तक देखिएगा और साथ में जिन्होंने भी अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया आप लोग आज ही सब्सक्राइब जरूर कर ले, क्योंकि आपको डेली Rajasthan जीके के ऐसे important question के वीडियो मिलते रहेंगे और आप लोग वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। पहला क्वेश्चन आपके सामने, Rajasthan में राष्ट्र का सबसे बड़ा घड़ियाल अभ्यारण्य जो कि राष्ट्रीय चंबल घड़ियाल अभ्यारण्य कहाँ पे है? बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न, आप लोग उत्तर दीजिएगा कि राष्ट्र का सबसे बड़ा जो घड़ियाल अभ्यारण्य है वो कहाँ पे है, या फिर राष्ट्रीय चंबल घड़ियाल अभ्यारण्य जो कि कहाँ पे है। जल्दी से आप लोग उत्तर दीजिएगा, देखते कितने बच्चे सही उत्तर दे पाते हैं। तो ये कोटा के अंदर है, ऑप्शन डी हमारा उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर टू की बात करते हैं, Rajasthan राज्य में रेगिस्तान रोपण एवं भू संरक्षण के अंदर कहाँ पे? बहुत ही अच्छा प्रश्न है, किस जिले के अंदर है रेगिस्तान रोपण एवं भू संरक्षण के अंदर है? बाड़मेर, जोधपुर, बीकानेर या जैसलमेर? तो सही उत्तर रहेगा ऑप्शन बी, ये जोधपुर के अंदर है। याद कीजिएगा, बहुत अच्छा प्रश्न है। क्वेश्चन नंबर थ्री की बात करते हैं, सीवी रमन ने आइलैंड ऑफ ग्लोरी Rajasthan के किस नगर को कहा था? बहुत ही अच्छा प्रश्न है और एग्जाम में पूछा गया है। इस तरह के हर एक important question पाना चाहते हैं सब्सक्राइब जरूर कर लेना और वीडियो के अंत में आप सभी से एक इंपॉर्टेंट प्रश्न भी पूछा जाएगा, उसका भी आप लोग उत्तर जरूर दीजिएगा। कोशिश कीजिएगा, देखते कितने बच्चे सही दे पाते हैं। तो इसका सही उत्तर रहेगा Jaipur, option A. Question number four की बात करते हैं, Rajasthan राज्य में केंद्रीय भू संरक्षण बोर्ड का कार्यालय है। Rajasthan के अंदर जो है केंद्रीय भू संरक्षण बोर्ड का कार्यालय कहाँ पे, किस जिले के अंदर है? कोटा, अलवर, बीकानेर या जैसलमेर? किस जिले के अंदर है? तो ये कोटा के अंदर है, ऑप्शन ए उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर फाइव की बात करते हैं, Rajasthan राज्य में सर्वाधिक ओलावृष्टि का जिला है। Rajasthan के अंदर सबसे ज़्यादा ओलावृष्टि किस जिले के अंदर आती है? जैसलमेर, करौली, सिरोही या जयपुर? सबसे ज़्यादा Rajasthan के अंदर ओलावृष्टि जो कि जयपुर, ऑप्शन डी हमारा उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर सिक्स की बात करते हैं, राज्य का कौन सा अभ्यारण्य या उद्यान जो कि भारत के सुनहरे त्रिकोण क्षेत्र के अंतर्गत आता है? Rajasthan का कौन सा अभ्यारण्य या फिर Rajasthan का कौन सा उद्यान जो कि भारत के सुनहरे त्रिकोण के अंदर शामिल है? तो केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान, ऑप्शन बी उत्तर रहेगा। बहुत अच्छा प्रश्न एग्जाम में पूछा गया, आगे भी पूछा जा सकता है, याद कर लीजिएगा, केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान।
क्वेश्चन नंबर सेवन की बात करते हैं, Rajasthan में दस सहस्त्र कौन सा क्षेत्र कहलाता है? Rajasthan के अंदर दस सहस्त्र जो कि किस क्षेत्र को कहा जाता है? अच्छा प्रश्न है, अच्छे लेवल के क्वेश्चन में आता है ये। मेवाड़, शेखावाटी, मारवाड़ या ढूंढाड़ जो कि दस सहस्त्र के अंदर कौन सा जो क्षेत्र आता है तो मेवाड़ आता है। ऑप्शन ए हमारा उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर एट की बात करें, Rajasthan राज्य में मानसून सर्वप्रथम किस जिले में प्रवेश करता है? Rajasthan के अंदर मानसून सबसे पहले किस जिले के अंदर प्रवेश करता है? जालोर, बांसवाड़ा, सिरोही या भरतपुर। तो Rajasthan में जो है मानसून सबसे पहले जो है बांसवाड़ा के अंदर प्रवेश करता है। ऑप्शन बी उत्तर रहेगा। इंपॉर्टेंट प्रश्न है। क्वेश्चन नंबर नाइन की बात करें, Rajasthan राज्य में सबसे पहले किस राष्ट्रीय उद्यान में बाघ बचाओ परियोजना प्रारंभ की गई? बहुत ही अच्छा प्रश्न है, याद कीजिएगा, बहुत अच्छा प्रश्न है एग्जाम की दृष्टि से वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। बाघ बचाओ परियोजना जो कि सबसे पहले किस राष्ट्रीय उद्यान में प्रारंभ की गई थी? तो ये रणथंभौर राष्ट्रीय उद्यान, ऑप्शन डी हमारा उत्तर रहेगा। रणथंभौर राष्ट्रीय उद्यान में सबसे पहले बाघ बचाओ परियोजना की शुरुआत की गई थी। क्वेश्चन नंबर टेन की बात करें, निम्न में से किस शहर के नाम का शाब्दिक अर्थ है सिर काटने वाले? इन चारों में से किस शहर का जो नाम है वो उसका अर्थ निकलता है या शाब्दिक अर्थ निकलता है सिर काटने वाले, ठीक है। तो शहर से सिर काटने वाली सीकर या सिरोही में से होगा और कौन सा होगा? सिरोही होगा। ऑप्शन सी हमारा उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर ग्यारह की बात करें, Rajasthan राज्य में लाल दोमट मिट्टी पाई जाती है किस किस जिले के अंदर है जो है लाल दोमट मिट्टी पाई जाती है? इन चारों ऑप्शन में से आपको उत्तर देना है कि इनमें से Rajasthan में जो है लाल दोमट मिट्टी किसके जिले में पाई जाती है। तो एक तो डूंगरपुर है और दूसरा है उदयपुर। तो यहाँ पे देखा जाए तो ऑप्शन डी उत्तर हो जाएगा, उदयपुर और डूंगरपुर में लाल दोमट मिट्टी पाई जाती है। क्वेश्चन नंबर बारह की बात करें, Rajasthan में दोंगड़ा किसे कहा जाता है? Rajasthan में दोंगड़ा जो है किसे कहा जाता है, ये किससे संबंधित है? ठीक है, तो यहाँ पे ऑप्शन को देखा जाए तो ये वर्षा से जुड़ा हुआ है। अगर देखा जाए तो मानसून पूर्व की वर्षा या मानसून के बाद की वर्षा, तो दोगड़ा जो है वो मानसून से ठीक पहले की वर्षा को दोगड़ा कहा जाता है। ऑप्शन ए हमारा उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर तेरह की बात करें, Rajasthan राज्य में तापी बावड़ी कहाँ पे? बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है, इस तरह के प्रश्न एग्जाम में बनते हैं और डेली ऐसे important question पाना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना जो है ना भूलें, सब्सक्राइब जरूर कर लें। आपको Rajasthan के हर एक important question का वीडियो आपको मिलता रहेगा। तो तापी बावड़ी जो है कहाँ पे, किस जिले के अंदर? ये जोधपुर के अंदर है। ऑप्शन ए हमारा उत्तर रहेगा।
क्वेश्चन नंबर चौदह की बात करें, निम्न में से Rajasthan राज्य की सबसे अनुपजाऊ मिट्टी कौन सी है? अगर बात की जाए Rajasthan की सबसे उपजाऊ मिट्टी या फिर अनुपजाऊ मिट्टी, तो दोनों यहाँ पे आप लोग बताइएगा, ठीक है, अनुपजाऊ और उपजाऊ मिट्टी कौन सी कौन सी है। तो यहाँ पे हम बात करें Rajasthan की सबसे अनुपजाऊ मिट्टी कौन सी है, तो लवणीय मिट्टी है, ठीक है, क्योंकि अनुपजाऊ है, यहाँ पे कोई भी उपज नहीं होती, एक तरह से खाली जो रहती है लवणीय मिट्टी, ऑप्शन डी, या फिर इसे खारी मिट्टी भी कहते हैं। क्वेश्चन नंबर पंद्रह की बात करें, साढ़े तेईस उत्तरी सॉरी साढ़े तेईस डिग्री उत्तरी अक्षांश तथा सत्तर डिग्री पूर्वी देशांतर रेखाएं Rajasthan के निम्नलिखित में क्रमशः किन जिलों से होकर गुजरती है? बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है, ठीक है, अच्छा क्वेश्चन है कि साढ़े तेईस डिग्री उत्तरी अक्षांश तथा सत्तर डिग्री पूर्वी देशांतर रेखाएं Rajasthan के किन किन जिलों से होकर गुजरती है? तो एक बांसवाड़ा है, दूसरा जैसलमेर है, ऑप्शन ए हमारा उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर सोलह की बात करें, Rajasthan में मरुस्थल के कच्चे गोलाकार घर को क्या कहा जाता है? बहुत ही अच्छा प्रश्न है, इस तरह के प्रश्न अक्सर कंफ्यूज कर देते हैं कि Rajasthan में मरुस्थल के जो कच्चे गोलाकार घर बने हुए हैं, मरुस्थल के अंदर जो घर बनाए गए हैं वो भी गोलाकार और कच्चे, उन घरों को साधारण भाषा में, स्थानीय भाषा में क्या कहा जाता है? कोठी तो नहीं कहा जाएगा, माल्या भी नहीं कहा जाएगा, टापलिया या झूंपा, तो उसे झूंपा कहा जाता है। ऑप्शन सी हमारा उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर सत्रह की बात करें, Rajasthan की प्रसिद्ध पुष्कर झील की आकृति किसके समान है? अगर आपसे पूछा जाए कि Rajasthan की प्रसिद्ध झील कौन सी है, तो पुष्कर झील है, बहुत फेमस है, कहाँ पे? अजमेर के अंदर है, और इसकी आकृति किसके समान है? जल्दी से आप लोग उत्तर दीजिएगा, देखते कितने बच्चे सही बताते हैं। तो अर्ध चंद्राकार, ऑप्शन ए हमारा उत्तर रहेगा। पुष्कर झील की जो आकृति है वो अर्ध चंद्राकार है। क्वेश्चन नंबर अट्ठारह की बात करें, निम्न में से Rajasthan का कौन सा क्षेत्र नगण्य वर्षा वाला है? Rajasthan का कौन सा क्षेत्र है जहाँ पे बहुत कम बारिश होती है, बहुत मतलब बिल्कुल ही कम बारिश होती है, एकदम नगण्य बारिश, ठीक है, तो वो है उत्तरी पश्चिमी, ऑप्शन बी उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर उन्नीस की बात करें, निम्न में से ब्लैक कॉटन मिट्टी कहलाती है। Rajasthan के अंदर जो है ब्लैक कॉटन मिट्टी जो है किस मिट्टी को कहा जाता है? तो काली मटियार दोमट मिट्टी को ब्लैक कॉटन मिट्टी कहा जाता है, ऑप्शन बी उत्तर रहेगा, ब्लैक से काली, ठीक है, आप समझ ही गए होंगे। क्वेश्चन नंबर बीस की बात करें, Rajasthan के कितने जिले ऐसे जो अंतर्राष्ट्रीय सीमा नहीं बनाते? Rajasthan के कितने जिले ऐसे हैं जो अंतर्राष्ट्रीय सीमा नहीं बनाते? अंतर्राष्ट्रीय और अंतर्राज्यीय में फर्क है, याद कीजिएगा, कई बार कंफ्यूज हो जाती है, पढ़ने में गलती हो जाती है। तो यहाँ पे पूछा गया कि अंतर्राष्ट्रीय सीमा नहीं बनाते, ठीक है, तो यहाँ पे अट्ठाईस होगा या उनतीस होगा, थोड़ा सा कन्फ्यूजन है मेरे हिसाब से। अगर चार को हटाएं तो भी उनतीस बचेगा, ऑप्शन बी उत्तर रहेगा उनतीस जिले। क्वेश्चन नंबर इक्कीस की बात करें, निम्न में से जल में किसकी अधिकता से मिट्टी क्षारीय हो जाती है? जल में किसकी अधिकता के कारण जो है मिट्टी क्षारीय हो जाती है? क्षारीय लवणीय जो किसकी अधिकता से हो जाती है? तो सोडियम कार्बोनेट की वजह से जो है मिट्टी क्षारीय हो जाती है। ऑप्शन डी हमारा उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर बाईस की बात करें, Rajasthan राज्य में जिग जिग बांध किस जिले के अंदर है? इंपॉर्टेंट प्रश्न है, एग्जाम में कई बार रिपीट हो चुका है। सीधा सा एग्जाम में बनता है कि जिग जिग बांध किस जिले के अंदर है, कहाँ पे है, किस स्थान पे है, तो यह बूंदी के अंदर। ऑप्शन ए हमारा उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर तेईस की बात करें, राज्य में केंद्र सरकार ने किस योजना में जोधपुर में वन अनुसंधान केंद्र की स्थापना की थी? बहुत अच्छा प्रश्न है, याद कर लीजिएगा। Rajasthan में केंद्र सरकार ने जो है किस योजना के अंदर जोधपुर के अंदर वन अनुसंधान केंद्र की स्थापना की गई? आपसे सन पूछा जाएगा, ठीक है, उसके अलावा और कई चीज़ें पूछी जाएगी, डेट पूछी जाएगी, लेकिन इस तरह के प्रश्न भी पूछे लिए जाए तो कई बार गलती हो जाती है। बहुत अच्छा लेवल है। आपसे यहाँ पे योजना पूछी गई है, पंचवर्षीय योजना, तो प्रथम पंचवर्षीय योजना, ऑप्शन डी हमारा उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर चौबीस की बात करें, Rajasthan राज्य में शीत ऋतु में सर्वाधिक फ्लेमिंगो किस झील में आते हैं? सबसे ज़्यादा जो है Rajasthan के अंदर शीत ऋतु में सबसे ज़्यादा फ्लेमिंगो जो है किस झील में आते हैं? तो सांभर झील में आते हैं। ऑप्शन ए हमारा उत्तर रहेगा, किस ऋतु में? शीत ऋतु में। अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर पच्चीस की, Rajasthan का वह समुदाय जो पारिस्थितिकी तंत्र की रक्षा धार्मिक भावना से करता है, कौन सा समुदाय है जो पारिस्थितिकी तंत्र की जो रक्षा वो धार्मिक भावना से करता है? वह नाहरगढ़ अभ्यारण्य। ऑप्शन डी हमारा उत्तर रहेगा। अच्छा प्रश्न है, याद कीजिएगा। अब बात करते हैं वीडियो के अंत में आप सभी से एक इंपॉर्टेंट प्रश्न पूछा जा रहा है, इसका आप लोग उत्तर जरूर दीजिएगा। अगर आपका उत्तर सही होता है तो देखते हैं कि कितने बच्चे सही उत्तर दे पाते हैं। Rajasthan की प्रसिद्ध पुष्कर झील में सफाई का कार्य किस देश के द्वारा हो रहा है? Rajasthan के अंदर जो पुष्कर झील बहुत फेमस है, इसकी सफाई का कार्य किस देश के सहयोग से हो रहा है? उत्तर आप लोग जरूर दीजिएगा। और अगर आपको वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना। आपको डेली Rajasthan GK के ऐसे important question के वीडियो मिलते रहेंगे। थैंक यू और बेस्ट ऑफ लक।